Hello friend, welcome back my YouTube channel Roshani ki pathshala। तो आज के इस video में मैं लेकर आई हूँ महिला पर्यवेक्षक भर्ती परीक्षा 2023 के लिए मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन आंसर, जिसमें हम देखने वाले हैं हंड्रेड से भी ज़्यादा क्वेश्चन। तो महिला पर्यवेक्षक भर्ती परीक्षा के लिए है कम समय बचा है, तो आपके लिए जो है वो सामान्य ज्ञान के जितने भी क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट लगे महिला पर्यवेक्षक भर्ती परीक्षा के लिए, तो आपके लिए मैं लेकर आई हूँ। अगर आपने प्रीवियस video नहीं देखा है मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के, तो जाकर आप प्लेलिस्ट पे देख लें। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं फ्रेंड, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और हमें सपोर्ट करिएगा। video पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है, जिससे हम आपके लिए इंपॉर्टेंट जीके के क्वेश्चन लाते रहेंगे। तो चलिए, इतने भी जितने भी क्वेश्चन है फ्रेंड, विगत वर्षों में पूछा गया क्वेश्चन है, तो ध्यान से देखिएगा, इससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो माता टीला बांध परियोजना किन प्रदेशों की संयुक्त परियोजना है? तो मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के उज्जैन में स्थित जंतर मंतर का निर्माण किसने करवाया था? तो राजा सवाई जयसिंह ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाघ की गुफाएं मध्य प्रदेश में किस जिले में स्थित है? तो धार जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश की सबसे कम सीमा किस प्रदेश से लगती है? तो गुजरात राज्य से लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माखनलाल चतुर्जी चतुर्वेदी जी का जन्म मध्य प्रदेश के किस जिले में हुआ था? तो होशंगाबाद में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेलियोडोरस का गरुड़ स्तंभ मध्य प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो विदिशा जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मालवा की गंगा किसे कहा जाता है? तो क्षिप्रा नदी को कहा जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएसओ आईएसओ का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन स्टैंडर्डाइजेशन। तो आईएसओ 1901 से 2008 अवार्ड पाने वाला भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो मध्य प्रदेश में स्थित वन विहार राष्ट्रीय उद्यान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सतपुड़ा की रानी के नाम से किसे जाना जाता है? तो पचमढ़ी को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहस्त्र सहस्त्रधारा जलप्रपात किस नदी पर है? तो नर्मदा नदी पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रानी लक्ष्मीबाई की समाधि मध्य प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो ग्वालियर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डचेस फॉल जल जलप्रपात जो है कहाँ पर स्थित है? तो पचमढ़ी में स्थित है। राणा प्रताप सागर किस नदी पर स्थित है? तो चंबल नदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तानसेन समारोह मध्य प्रदेश में कहाँ आयोजित किया जाता है? तो ग्वालियर में आयोजित किया जाता है। मध्य प्रदेश का सबसे छोटा अभ्यारण्य कौन सा है? तो राला मंडल अभ्यारण्य सबसे छोटा अभ्यारण्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्राम न्यायालय न्यायालय स्थापित करने वाला प्रथम राज्य कौन सा है? तो ग्राम न्यायालय स्थापित करने वाला प्रथम राज्य जो है मध्य प्रदेश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस शहर को मिनी मुंबई कहा जाता है? तो इंदौर को कहा जाता है मिनी मुंबई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रेटर गंगऊ परियोजना किस नदी पर है? तो केन नदी पर है। कर्क रेखा मध्य प्रदेश के कितने जिलों से होकर गुजरती है? तो चौदह जिलों से होकर गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताज उल मस्जिद भोपाल का निर्माण किसने करवाया था? तो शाहजहां बेगम ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में प्रकाशित होने वाला पहला अखबार कौन सा है? तो ग्वालियर अखबार है। मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश में हिंदी भाषा में प्रकाशित होने वाला प्रथम अखबार कौन सा था? तो मालवा अखबार था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस किले को भारत का जिब्राल्टर कहा जाता है? तो ग्वालियर के किले को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में पंचायती राज्य व्यवस्था कितने स्तर की है? तो तीन स्तरीय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की संगीत राजधानी किसे कहा जाता है? तो मैहर को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के विभाजन के बाद मध्य प्रदेश में कितने जिले रह गए थे? तो पैंतालीस जिले रह गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की विधि पुरुष किसे कहा जाता है? तो पंडित कुंजीलाल दुबे को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में कौन सी मिट्टी सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है? काली मिट्टी पाई जाती है। मध्य प्रदेश में सिंगाजी का मेला किस जिले में आयोजित किया जाता है? तो खंडवा में आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा मानसिंह तोमर संगीत एवं कला विश्वविद्यालय मध्य प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो ग्वालियर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेषबाग स्टेडियम मध्य प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो भोपाल में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो उन्नीस सौ चौरानवे में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नगरीय निकायों में महिलाओं को 50% आरक्षण देने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो मध्य प्रदेश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व विरासत स्थल खजुराहो के मंदिर मध्य मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो छतरपुर में स्थित है। जागेश्वरी देवी का मेला मध्य प्रदेश में कहाँ आयोजित किया जाता है? तो चंदेरी में आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध रंगमंच कलाकारों के नाम बताइए। तो मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध रंगमंच कलाकारों में जो है बंसी कौल, हबीब तनवीर, सत्य सत्यदेव दुबे के नाम पर जो है प्रमुख हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में रंगमंच परंपरा की शुरुआत करने का श्रेय किसको जाता है? तो कमला देवी चट्टोपाध्याय को जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गम्मत नाट्य परंपरा मध्य प्रदेश के किस अंचल में प्रसिद्ध प्रचलित है? तो निमाड़ अंचल में प्रचलित प्रचलित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खम्ब स्वांग लोकनाट्य किस आदिवासी समाज द्वारा किया जाता है? तो खम्ब स्वांग लोकनाट्य कोरकू आदिवासियों द्वारा जो है किया जाता है। इसमें पुरुष कलाकार स्त्री के वेश में जो है विभिन्न मुद्राओं में नृत्य करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तानसेन का वास्तविक नाम क्या था? तो तानसेन का वास्तविक नाम जो है रामतनु पांडे था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तानसेन का जन्म कहाँ हुआ था? तो तानसेन का जन्म जो है ग्वालियर जिले के बेहट ग्राम में पंद्रह सौ छः ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तानसेन ने संगीत की शिक्षा किससे ग्रहण की थी? तो तानसेन ने संगीत की आरंभिक शिक्षा जो है स्वामी हरिदास से ली थी और जो है इसके बाद वह रीवा के राजा रामचंद्र के दरबार में शामिल हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, तानसेन का देहांत कहाँ हुआ था? तो तानसेन का देहांत जो है आगरा में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तानसेन का मकबरा कहाँ स्थित है? तो तानसेन की इच्छा के अनुसार जो है इनका मकबरा इनका मकबरा जो है सूफी संत मोहम्मद गौस की ग्वालियर स्थित समाधि में बगल में बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरोद वादक उस्ताद अलाउद्दीन खान का जन्म कहाँ हुआ था? तो सरोद वादक उस्ताद अलाउद्दीन खान का जो जन्म हुआ था त्रिपुरा में अठारह सौ इक्यासी में हुआ था। उन्होंने सरोद वादन की आरंभिक शिक्षा उस्ताद अली अहमद खान तथा उस्ताद वजीर से प्राप्त की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस्ताद अलाउद्दीन खान मध्य प्रदेश में किस महाराजा के दरबार में रहे? तो उस्ताद अलाउद्दीन खान अपने बाद अपने बाद के वर्षों के में जो है मध्य प्रदेश में मेहर के महाराजा बृजनाथ सिंह के दरबार में रहे और यहीं पर बस गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस्ताद अलाउद्दीन खान का समारोह का आयोजन कहाँ किया जाता है? तो उस्ताद अलाउद्दीन खान का की स्मृति में जो है प्रत्येक वर्ष मेहर में उस्ताद अलाउद्दीन खान का समारोह का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संगीतज्ञ कृष्णराव पंडित का जन्म कहाँ हुआ था? तो संगीतज्ञ कृष्णराव पंडित का जन्म जो है अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में मध्य प्रदेश के ग्वालियर ज़िले में हुआ था। इनके गुरु जो हैं, इनके गुरु का नाम है मोहम्मद निसार हुसैन था। संगीत की बोलतान शैली में कृष्णराव पंडित को विशेष योग्यता प्राप्त थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निर्गुड़िया गायन शैली मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में प्रचलित है? तो निर्गुड़िया गायन शैली मध्य प्रदेश के निमाड़ और मालवा क्षेत्र में प्रचलित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निर्गुड़िया गायन शैली की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? तो निर्गुड़िया गायन शैली की शुरुआत जो है सिंगाजी के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भरथरी क्या है? तो भरथरी एक जो है नाथ पंथ के लोगों द्वारा गाए जाने वाला गीत है। यह मालवा और अंचल में प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुंदेलखंड में प्रसिद्ध आल्हा गायन में किसकी वीरता का वर्णन है? तो बुंदेलखंड में प्रसिद्ध आल्हा गायन में आल्हा और उदल की वीरता का वर्णन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंडवानी गायन शैली में किसकी कथा का वर्णन किया जाता है? तो बघेलखंड की पांडवानी गायन शैली में पांडवों की कथा का वर्णन किया जाता है। तीजन बाई तथा झाड़ूराम देवांगन इस गायन शैली से संबंधित कलाकार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राई नृत्य मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र से संबंधित है? तो राई नृत्य जो है बुंदेलखंड क्षेत्र में विवाह, पुत्र जन्म आदि के अवसर पर किया जाता है। राई नृत्य का आयोजन समाज के लिए प्रतिष्ठा का विषय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालिदास की प्रमुख रचनाएं कौन सी हैं? तो कालिदास की प्रमुख रचनाएं जो हैं अभिज्ञान शाकुंतलम और जो है विक्रमोर्वशीयम और जो है मालविकाग्निमित्रम, रघुवंशम, कुमार संभवम, मेघदूत और ऋतु संहार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवि गजानन माधव मुक्तिबोध का जन्म कहाँ हुआ था? तो छायावादी कवि गजानन माधव मुक्तिबोध का जन्म मध्य प्रदेश की श्योपुर जिले में सन 1917 में हुआ था। इनकी प्रमुख रचनाएं जो हैं चांद का मुँह टेढ़ा है, एक साहित्यिक डायरी और जो कामायनी एक पुनर्विचार आदि है। तो नेक्स्ट हम देख लेते हैं व्यंग्यकार हरिशंकर परसाई का जन्म स्थान कहाँ स्थित है? तो हरिशंकर परसाई का जन्म स्थान जो है मध्य प्रदेश के इटारसी के नज़दीक स्थित जमानी नामक गांव में हुआ था। इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं जो हैं बोलती रेखाएं हैं, एक लड़की का पांच दीवाने, तट की खोज और जो है तट की खोज और ज्वाला और बल और निठल्ले की डायरी आदि है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं खजुराहो में कौन से प्रसिद्ध मंदिर स्थित है? तो खजुराहो में जो है कौन सा मंदिर स्थित है? खजुराहो में प्रमुख मंदिरें हैं, कौन कौन से हैं? कंदरिया महादेव का मंदिर और जो है चौंसठ योगिनी मंदिर, विश्वनाथ मंदिर और जो पार्श्वनाथ मंदिर, चतुर्भुज मंदिर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जबलपुर को किस और आ, किस और नाम से जाना जाता है? तो जबलपुर को जो है त्रिपुरी के नाम से भी जाना जाता है। यह कलचुरी वंश की राजधानी रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला झंडा सत्याग्रह कहाँ हुआ था? तो भारत का पहला झंडा सत्याग्रह जो है 1923 में जबलपुर से आरंभ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की संस्कार राजधानी किसे कहा जाता है? तो जबलपुर को मध्य प्रदेश की संस्कार राजधानी तथा संगमरमर की नगरी भी कहा जाता है जबलपुर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का पहला रत्न परिष्कृत केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है? तो जबलपुर में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का पहला कृषि विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित है? तो जबलपुर में स्थापित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भरहुत में किसके स्तूप के अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो मध्य प्रदेश के सतना जिले में, सतना जिले के भरहुत में अशोक के स्तूप के अवशेष प्राप्त हुए हैं। इसकी खोज जो है अलेक्जेंडर कनिंघम ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में मैग्नीज नगरी किसे कहा जाता है? तो बालाघाट जिले के भरवेली में मैग्नीज खदान स्थित है, इसलिए जो है बालाघाट को मैग्नीज नगरी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में तांबा नगरी तांबा नगरी किसे कहा जाता है? तो बालाघाट में स्थित मलाजखंड भारत का सबसे बड़ा तांबा उत्पादक स्थल है, ठीक है, याद रखना। और मसाल मलाजखंड को जो है तांबा नगरी भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का पहला विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित है? तो सन 1946 में मध्य प्रदेश का पहला विश्वविद्यालय सागर में में स्थापित किया गया था, ठीक है। तो उन्नीस सौ तिरासी में जो है इसका नाम हरिसिंह और गौर विश्वविद्यालय कर दिया गया था तथा इसे जो है केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा सन अठा दो हज़ार आठ में प्राप्त हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जवाहरलाल नेहरू पुलिस अकादमी कहाँ स्थित है? तो सागर में स्थित है। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा अभ्यारण्य कौन सा है? तो नौरादेही अभ्यारण्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विदिशा को किन अन्य नामों से भी जाना जाता है? तो विदिशा को जो है मुगल काल में विदिशा को आलमगिन आलमगीरपुर कहा जाता था और उन्नीस सौ बावन में भारत के राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने इसका नाम विदिशा कर दिया। प्राचीन काल में जो है विदिशा को बेसनगर और भेलसा या फिर जो है महावालिस्तान कहा जाता था, ठीक है। तो इतने नामों से जाना जाता था विदिशा। नेक्स्ट हम देख लेते हैं उदयगिरी की गुफाएं कहाँ स्थित है? तो उदयगिरी की गुफाएं जो है विदिशा के उदयगिरी की गुफाएं गुप्तकालीन हैं और इन गुफाओं के द्वार पर विष्णु भगवान की वराह अवतार की प्रतिमा है और यहाँ वीरसेन साव का अभिलेख भी है। तो नेक्स्ट हम देख लेते हैं दक्कन का दरवाज़ा नाम से किसे किस किले को जाना जाता है? तो दक्कन का दरवाज़ा के नाम से जो है मध्य प्रदेश के बुरहानपुर में स्थित असीरगढ़ किले को दक्कन का दरवाज़ा के नाम से जाना जाता है। 1601 में अकबर ने अपनी अंतिम विजय में असीरगढ़ का किला जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुनकरों का नगर किसे कहा जाता है? तो बुरहानपुर को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में सबसे अधिक लाख उत्पादन किस जिले में स्थित किस जिले में किया जाता है? तो उमरिया जिले में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली किन्नर विधायक कौन है? तो भारत की पहली किन्नर विधायक जो है शबनम मौसी मौसी है। मध्य प्रदेश के सोहागपुर विधानसभा क्षेत्र में जो है शहडोल जिला में वे चुनाव जीती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान किस जिले में स्थित है? तो बांधवगढ़ नेशनल पार्क उमरिया जिले में स्थित है। यह जो पार्क है बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला जो है छिंदवाड़ा है। इसका क्षेत्रफल जो है ग्यारह हज़ार आठ सौ बारह वर्ग किलोमीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छिंदवाड़ा का नाम छिंदवाड़ा कैसे पड़ा? तो छिंदवाड़ा का नाम जो है, छिंदवाड़ा में छिंद यानी कि ताड़ के पेड़ बहुत संख्या में उपस्थित हैं, इसलिए जो है इसका नाम छिंदवाड़ा पड़ा। किसी समय में यहाँ पर जो है शेरों की संख्या बहुत ज़्यादा थी, इसलिए जो है इसे पहले सिंहवाड़ा भी कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुंडलपुर जैन तीर्थ स्थान कहाँ स्थित है? तो दमोह जिले में स्थित है। मध्य प्रदेश के किस जिले को पीतल नगरी के नाम से जाना जाता है? तो दमोह जिले को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का सबसे छोटा नेशनल पार्क किस जिले में स्थित है? तो मध्य प्रदेश का सबसे छोटा नेशनल पार्क जो है डिंडोरी जिले में स्थित है। यह एक जीवाश्म पार्क है, ठीक है, जीवाश्म पार्क है जो मात्र 270 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस जिले को चूना नगरी के नाम से जाना जाता है? तो मध्य प्रदेश के कटनी जिले को जो है चूना नगरी के नाम से जाना जाता है या चूना पत्थर के शहर के नाम से जाना जाता है। तो नेक्स्ट हम देख लेते हैं, मालवा का कश्मीर किसे कहा जाता है? तो राजगढ़ जिले में चिड़ीखो को जो है मालवा का कश्मीर कहा जाता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, सम्राट अशोक का मौर्यकालीन अभिलेख मध्य प्रदेश के किस जिले से प्राप्त हुआ है? तो कटनी जिले से, कटनी जिले के रूपनाथ नामक स्थान पर जो है पाली भाषा में लिखित सम्राट अशोक का मौर्यकालीन अभिलेख प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुक्तागिरी जैन तीर्थ स्थान मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो मुक्तागिरी जैन तीर्थ स्थान बैतूल जिले में स्थित है। यहाँ पर जैन धर्म के छप्पन मंदिर स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली किन्नर महापौर कौन है? तो भारत की पहली किन्नर महापौर जो है कमला जान कटनी से ही है, जो कि निर्वाचित हुई हैं। तो कटनी से जो है निर्वाचित हुई हैं किन्नर महापौर कमला जैन जान। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान साड़ियों के लिए प्रसिद्ध है? तो चंदेरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में पगलिया किस अंचल की लोकचित्र कला है? तो मालवा अंचल की कला है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, मध्य प्रदेश में न्यूनतम तापमान किस स्थान पर रहता है? तो पचमढ़ी में रहता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, मध्य प्रदेश किस नदी को चरमावती के नाम से भी जाना जाता है? चंबल नदी को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धान अनुसंधान केंद्र मध्य प्रदेश राज्य में कहाँ स्थित है? तो बड़वानी में स्थित है। नचना कुठार का अभिलेख किस शासन, किस शासक से संबंधित है? तो व्याघ्र राज से संबंधित है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक छात्र में सर्वाधिक मात्रा में तो एस्बेस्टस जो है कहाँ पाया जाता है? मध्य प्रदेश में सर्वाधिक मात्रा में झाबुआ में पाया जाता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं मध्य प्रदेश में प्रथम ग्राम न्यायालय कहाँ स्थापित किया गया है या क्या किया गया था स्थापित? तो जो है नीमच में, नीमच के झांतला में किया गया था। नेक्स्ट हम देख लेते हैं मध्य प्रदेश का सबसे पुराना चिकित्सा महाविद्यालय कहाँ स्थित है? तो ग्वालियर में गजर गजरा राजे चिकित्सालय जो है चिकित्सा महाविद्यालय स्थापित है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं कपिलधारा जलप्रपात मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो उनपुर जिले में, अनूपपुर जिले में जो है स्थित है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं मध्य प्रदेश का कौन सा नगर ताम्र पाषाण युगीन संस्कृति का प्रमुख केंद्र था? तो जो है नवदा टोली यानी कि इंदौर में जो है इसका केंद्र था। नेक्स्ट हम देख लेते हैं ताप्ती नदी का उद्गम स्थल मध्य प्रदेश की किस पर्वत श्रेणी से स्थित है? तो सतपुड़ा की पहाड़ियों से स्थित है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं मध्य प्रदेश की कौन सी नदी सर्वाधिक मृदा अपरदन करती है? तो चंबल नदी करती है। प्रसिद्ध जैन तीर्थ तीर्थ स्थल बवानगजा मध्य प्रदेश की किस जिले में स्थित है? तो जैन तीर्थ स्थल जो है प्रसिद्ध बावन गजा मध्य प्रदेश की बड़वानी जिले में स्थित है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं मध्य प्रदेश के किस जिले में हिंगलाजगढ़ किला स्थित है? तो मंदसौर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मध्य प्रदेश में पहला तैरता रंगमंच कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो जो है ग्वालियर में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मध्य प्रदेश के किस जिले को सफ़ेद बाघों की भूमि भी कहा जाता है? तो रीवा को कहा जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हरदोल की मनोती मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र पर लोकगीत है? तो बुंदेलखंड की लोकगीत है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इंदौर में जो है स्थित है। मध्य प्रदेश आयोजन मंडल के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो प्रकाश चंद्र सेठी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है मध्य प्रदेश की किस जनजाति में घोटुल प्रथा पाई जाती है? तो मुड़िया जनजाति में पाई जाती है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं मध्य प्रदेश के बीच में बीच से गुजरने वाली कर्क रेखा किस नदी के समांतर होकर गुजरती है? तो नर्मदा नदी के जो है समांतर होते कर्क रेखा गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है रानी लक्ष्मीबाई की समाधि किस नगर में स्थित है? ग्वालियर में स्थित है। मध्य प्रदेश फिल्म विकास निगम की स्थापना कब की गई थी? तो उन्नीस सौ इक्यासी में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है असीरगढ़ का किला मध्य प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो बुरहानपुर में स्थित है। मध्य प्रदेश में ऐशबाग स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो भोपाल में स्थित है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है तवा बांध परियोजना मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो होशंगाबाद में स्थित है। तो ये था आज का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। आशा करती हूँ आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा आज का video. वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप तक आपने जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ।